नमस्कार, आप देख रहे हैं Kaalchakra, मैं हूं श्रद्धा और मेरे साथ हैं प्रश्न कुंडली विशेषज्ञ Pandit Suresh Pandey जी। पंडित जी बहुत बहुत स्वागत है आपका, नमस्कार।
धन्यवाद।
दीपावली से पहले तीन ग्रह बदलेंगे राशि, एक ग्रह बदलेगा चाल। ग्रहों के राशि बदलने से क्या धन बरसेगा अपार? जानने के लिए देखिए Kaalchakra.
दीपावली में अब कुछ ही दिन बचे हैं, ऐसे में हम हर रोज Kaalchakra में आपके लिए दीपावली से जुड़े महा उपाय लेकर हाजिर होते हैं। हर रोज आपकी नई और आपको नई और खास जानकारियां देते हैं, लेकिन आज का Kaalchakra देखना आपके लिए बहुत जरूरी है, क्योंकि इस बार दीपावली से पहले ग्रहों की उठापटक शुरू हो चुकी है। कुछ ग्रह अपनी राशि बदल चुके हैं तो कुछ ग्रह अपनी चाल बदलने वाले हैं। इस बार ग्रहों का ये बड़ा राशि परिवर्तन सीधे तौर पर आपकी आमदनी पर क्या असर डालने वाला है। तो इस बार ग्रहों के नजरिए से कैसी रहेगी आपकी दीपावली, क्या ग्रहों के राशि बदलने से आपकी किस्मत बदलेगी, साथ ही वो कौन से धनदायक उपाय हैं जो दीपावली पर आपकी तिजोरी पैसों से भर सकते हैं, यही आज Kaalchakra में पंडित जी आपको बताने वाले हैं। तो अगर आप भी चाहते हैं ग्रहों का बुरा असर आप पर हो बेअसर और मां लक्ष्मी आए आपके घर, तो ध्यान से देखिए आज का Kaalchakra. इसके अलावा अगर आपका कोई सवाल है तो हमें फोन कर सकते हैं। हमारा फोन नंबर है zero one two zero double six five two four double one. अपनी चर्चा को शुरू करेंगे, लेकिन उससे पहले जानते हैं आज का शुभ मुहूर्त।
अठारह अक्टूबर दो हज़ार बाईस दिन मंगलवार। आज कार्तिक कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि है, सुबह ग्यारह बजकर सत्तावन मिनट तक। इसके बाद नौमी तिथि शुरू हो जाएगी। पुष्य नक्षत्र रहेगा पूरे दिन रात। इसके बाद सिद्ध योग शुरू होगा, शाम चार बजकर तिरपन मिनट तक रहेगा। इसके बाद साध्य योग शुरू होगा। आज के कुछ अशुभ मुहूर्त भी हैं, जैसे मंगलवार है तो राहु काल तीन बजे से शाम साढ़े चार बजे तक और यमगंड काल सुबह दस चालीस तक रहने वाला है। गुलिक काल की बात करें तो सुबह बारह बजकर छः मिनट से दोपहर एक बजकर बत्तीस मिनट तक गुलिक काल रहने वाला है। इन अशुभ समयों में नए कार्य का शुभारंभ, यात्रा का प्रस्थान और किसी नई योजना का क्रियान्वयन, तीनों कार्य नहीं करने चाहिए। जय मां विंध्यवासिनी।
तो चलिए अब राशि अनुसार भी जानते हैं कि दीपावली कैसी रहने वाली है और धन कैसा आपके घर पे आएगा और कैसे आप उपाय करके इस दीपावली लक्ष्मी को प्राप्त कर सकते हैं। वो कौन से ग्रह हैं जो दीपावली से पहले अपनी राशि और चाल बदल रहे हैं। साथ ही दीपावली से पहले होने वाला ग्रहों का ये राशि परिवर्तन मेष राशि वालों के लिए कैसा रहने वाला है, इस बार की दीपावली मेष राशि वालों के लिए क्या सौगात लेकर आ रही है और वो कौन से उपाय हैं जो मेष राशि वालों की दीपावली को और शुभ बना सकते हैं, आइए जानते हैं।
चौबीस अक्टूबर को दिवाली है। दीपावली से पहले मंगल मिथुन राशि में प्रवेश कर गया, सूर्य शुक्र राशि में प्रवेश कर गया और तेईस अक्टूबर को शनिदेव अपनी ही राशि में मार्गी हो जाएंगे। मार्गी का मतलब अभी तक पीछे पीछे जा रहे थे, अब आगे आगे जाएंगे। इन ग्रहों के राशि बदलने से बारह राशियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा, उनको माँ लक्ष्मी की कितनी कृपा मिलेगी या नहीं मिलेगी, ये मैं आपको आज बताने जा रहा हूँ। धनतेरस से अक्टूबर महीने के अंत तक मेष राशि वालों की आमदनी बढ़ सकती है। भाई बहन से भी आपको आर्थिक मदद मिलने की संभावना बनी हुई है। अचानक कहीं से आपको धन प्राप्त होगा। माँ लक्ष्मी आप पर अपनी कृपा बरसाएंगी। नौकरी करने वालों की सैलरी भी बढ़ सकती है। इस दिवाली आपको इंक्रीमेंट मिलेगा। कुल मिलाकर के मेष राशि के जातकों के लिए ये दीपावली ग्रहों की दृष्टि से शुभ रहने वाली है। माँ लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए और घर में बरकत के लिए आपको लाल रंग के रेशमी कपड़े में कमल गट्टे की माला लपेटकर अपने तिजोरी में रखना चाहिए या लाल रेशमी कपड़े की जपमाली बनवाकर उसमें रुद्राक्ष या कमल गट्टे की माला रखकर उस पर लक्ष्मी मंत्रों का जप आपको करना चाहिए। ओम महादेव्यै च विद्महे विष्णु पत्नीं च धीमहि तन्नो लक्ष्मी प्रचोदयात्। मेष राशि के जो जातक दीपावली के दिन वृषभ लग्न में महालक्ष्मी के मंत्रों का अनवरत जप करेंगे, वो पूरे वर्ष धन धान्य से संपन्न रहेंगे। माँ लक्ष्मी को लाल रंग के फूल अर्पित करें और लक्ष्मी स्तोत्र और श्री सूक्तम के पाठ करें। ज़रूरतमंद लोगों को कंबल या गर्म कपड़े दान करें। तांबे का लोटा भी दान करने से लाभ मिलेगा। क्रोध बिल्कुल ना करें और अपने घर के नैऋत्य कोण में साउथ ईस्ट के डायरेक्शन में सरसों के तेल का एक दिया जरूर जलाएं। जय मां विंध्यवासिनी।
और चलिए अब बात करते हैं वृषभ राशि वालों की। दीपावली से पहले होने वाला ग्रहों का ये बड़ा परिवर्तन क्या वृषभ राशि वालों की जिंदगी बदल देगा? इस बार की दिवाली इनके लिए कैसी रहेगी? धन लाभ होगा या वृषभ राशि वाले पैसों से परेशान रहेंगे? कौन से उपाय इनकी आमदनी को बढ़ाकर इनके कष्टों को कम कर सकते हैं? आइए जानते हैं।
वृषभ राशि के जातकों को बताना चाहूँगा कि भाई धनतेरस से अक्टूबर के महीने के अंत तक जो ग्रहों का गोचर मैं देख पा रहा हूँ उसके आधार पर आपके द्वितीय भाव में मंगल और आपके पंचम भाव में बुध और छठे भाव में आपके सूर्य शुक्र की स्थिति है केतु के साथ, और आपके भाग्य भाव में शनिदेव मार्गी हो रहे हैं। आर्थिक स्थिति आपकी मिली जुली रहेगी, मतलब ना तो बढ़िया कही जा सकती है ना तो खराब, संतोषजनक रहेगी। किसी मांगलिक कार्य में बेटे बेटे बेटी के विवाह शादी के अवसर के उपलक्ष्य में पैसे खर्च हो सकते हैं, लेकिन ग्रह स्थिति ऐसी बनेगी कि आप फिजूल खर्ची भी कर सकते हैं। हालांकि जो लोग सरकारी नौकरी कर रहे हैं उनकी आमदनी बढ़ेगी, इसमें कोई डाउट नहीं है। नौकरी पेशा लोगों को तरक्की भी मिल सकती है। कुल मिलाकर मैं ये कहना चाहता हूँ कि माँ लक्ष्मी की कृपा तो आप पर बनी रहेगी, इसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन आपको भी अपनी सूझबूझ से लक्ष्मी को संभालना होगा। कहते हैं ना कि लक्ष्मी चाहे जितना आए, अगर उनका आप अपव्यय और अपमान करेंगे तो लक्ष्मी कब तक नहीं रूठेंगी। तो वृषभ राशि वालों के लिए ये दीपावली ग्रहों के नज़रिए से शुभ रहने वाली है। माँ लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए, घर में उन्नति के लिए आपको धनतेरस से दीपावली तक पीपल के पेड़ के नीचे एक दिया रोज जलाना चाहिए और माँ लक्ष्मी की पूजा करते समय ओम महालक्ष्मी नमः इस मंत्र का अनवरत जप करते रहना चाहिए। और हाँ, बारह साल से छोटे बच्चों को रेवड़ियाँ बांटनी चाहिए, महिलाओं को श्रृंगार की सामग्री दान करना चाहिए। वृषभ राशि के जातक दीपावली के दिन इत्र जरूर लगाएं और अपने घर के मुख्य द्वार पर घी का दिया जलाना ना भूलें। घी के दो दिए दोनों प्रवेश द्वार के दहलीज पर, दोनों दहलीज पर घी के दो दिए सायंकाल जरूर जलाएं। जय मां विंध्यवासिनी।
और अब बात करेंगे मिथुन राशि की कि ये दीपावली मिथुन राशि वालों के लिए कितनी शुभ रहेगी और लक्ष्मी की कृपा कितनी बरसेगी, ये जानेंगे। लेकिन उससे पहले हनुमानगढ़ से कॉलर जुड़ चुके हैं कृष्ण कुमार जी, बहुत बहुत स्वागत है। बात करिए आप पंडित जी से।
प्रणाम पंडित जी।
हाँ, सदा सुखी रहिए।
सर मुझे अपने बारे में जानना है, भाई के बारे में जानना है, पापा के बारे में जानना है जी। जी मेरा जन्म है सात सात उन्नीस सौ चौरानवे दोपहर तीन बजे हबोर में। सर मुझे जानना है भी मेरी नौकरी लगेगी या नहीं और कब तक लगेगी। सर मेरे भाई की डेट ऑफ बर्थ है पाँच ग्यारह उन्नीस सौ बानवे सुबह चार बजे।
और सर पापा की तबीयत सही नहीं रहती है, बहुत घर में क्लेश रहता है, तो उसकी कोई क्या करें सर उसके लिए?
क्या नाम है आपका?
कृष्ण कुमार।
कृष्ण कुमार जी। चलिए सबसे पहले आपके प्रश्न का उत्तर देता हूं। बुध और बृहस्पति दोनों ग्रहों की स्थिति परस्पर सप्तम है, इसलिए अभी निकट भविष्य में आपके नौकरी की कहीं कोई उम्मीद नहीं दिखाई दे रही है और ना ही कोई ऐसा सार्थक प्रयास आपने किया है जिससे कि उम्मीद हो कि आपको आगे नौकरी मिलने वाली है। अभी कम से कम आप मार्च अप्रैल महीने तक नौकरी की बात भूल जाएं, प्रयास करते रहें, सफलता मिल सकती है। भाई के बारे में जो आपने प्रश्न पूछा है तो उसके बारे में आपको बताऊं कि चंद्रमा से तृतीय भाव का स्वामी बुध कन्या राशि में है और दसम भाव में मंगल है। भाई का भविष्य ठीक है, लेकिन इनके भी अच्छे भविष्य की कामना सत्रह जनवरी दो हज़ार तेईस के बाद ही की जा सकती है। जहाँ तक आपके पिताजी के बीमारी का प्रश्न है तो देखो बेटा, ऐसा है कि इस समय प्रश्नकाल में सूर्य नीच का हो गया है, केतु के साथ हो गया है। आपके पिताजी को हड्डियों का, नसों के रोग की बीमारी हो गई है, जिसके कारण वो सदैव अस्वस्थ रहते हैं। ये हृदय रोग का भी आगे चल कर के संकेत है। तो ऐसे में इन्हें आप कहिए कि रविवार के दिन एकदम सुबह नहाएं और सूर्य को जल दें। सूर्य को जल देने के बाद कम से कम एक सौ आठ बार गायत्री मंत्र जरूर बोलें। नमक कम खाएं, इस बात का भी ध्यान रखें। जय मां विंध्यवासिनी।
और चलिए अब जल्दी से बात कर लेते हैं मिथुन राशि वालों की। पैसों के लिहाज से इस बार की दीपावली इनके लिए कैसी बीतेगी? क्या ग्रहों का परिवर्तन स्थिति के लिए खतरे की घंटी है या फिर इन्हें दीपावली पर छप्पर फाड़ कर पैसा मिलेगा? साथ ही वो कौन से खास उपाय हैं जो मिथुन राशि वालों की किस्मत को रातों रात बदल सकते हैं? आइए जानते हैं।
देखिए, मिथुन राशि के जातकों को बताना चाहूँगा कि जो नया नया ट्रांजिट हुआ है आज, ग्रह गोचर जो आज बदला है, वो आपके राशि में मंगल आ गया है और आपके पंचम भाव में सूर्य देव प्रवेश कर चुके हैं और आपके अष्टम स्थान में शनिदेव मार्गी हो गए हैं। ये असर अक्टूबर के महीने के अंत तक आप सभी मिथुन राशि की जातकों को माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद तभी दिलाएगा जब आप कुछ बातों पर ध्यान रखेंगे। देखिए, आपके खर्चे बढ़ेंगे, लेकिन फिजूल खर्ची का ध्यान आपको रखना होगा। आमदनी तो होगी, लेकिन खर्चों के कारण आप बचत नहीं कर पाएंगे। मिथुन राशि वाले अगर धनतेरस से लेकर अक्टूबर अंत तक अपनी आमदनी और व्यय के बीच संतुलन बना लेते हैं तो माँ लक्ष्मी की कृपा आप पर जरूर होगी, वरना आपको कर्ज भी लेना पड़ सकता है। माँ लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए और घर में बरकत के लिए आपको हल्दी की माला बनाकर दीपावली के दिन भगवान गणेश को जरूर पहनाना चाहिए। एक बात और जानकारी के लिए बता दूं कि हल्दी की माला अगर आप नहीं बना सकते हैं तो हल्दी की माला मार्केट में बनी बनाई भी मिलती है पूजा की दुकानों पर। बिल्कुल मत घबराइएगा कि कैसे हल्दी की माला मिलती होगी। मिलती है, बनी बनाई मिलती है, बहुत अच्छी माला मिलती है और बहुत महंगी नहीं मिलती है, सस्ती मिलती है। उसे लेकर के आप भगवान गणेश को समर्पित कर सकते हैं। पूजा के बाद हल्दी की माला पीले कपड़े में लपेटकर अपनी तिजोरी में रखना चाहिए। दीपावली के दिन दक्षिणावर्ती शंख की भी पूजा करनी चाहिए। सप्तधान्य का दान पंचपर्वों में जरूर करना चाहिए। गेहूं, गुड़ या बेसन के लड्डू दान करना चाहिए। किसी ज़रूरतमंद व्यक्ति को कपड़े या भोजन दान करना चाहिए। माँ लक्ष्मी के मंदिर में नारियल या बादाम चढ़ाना चाहिए। देखिए, एक बात जान लीजिए, ये सच है कि दरिद्रता के मुकाबले कोई अभिशाप नहीं होता है, लेकिन बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो अपनी दरिद्रता को जानबूझ करके निमंत्रण देते हैं। ये मैं प्रैक्टिकल देख रहा हूँ जीवन में। मतलब किसी चीज़ की आवश्यकता नहीं है तब भी वो चीज़ कर्ज लेकर के खरीद रहे हैं। ये क्या है? ये अगर मुसीबत बुलाना नहीं है तो क्या है? अरे भाई, मरने के बाद तीन घंटे में जलना है, ऐसा काम क्यों करते हो पूरी ज़िंदगी जलते रहो? आराम, सुख और चैन की ज़िंदगी अगर जीना है तो कर्ज लेने की प्रवृत्ति बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। मेरे पिताजी तो कहते थे, गए पूत जब मांगे पाए। जिसको एक बार मांगने पे कर्जा मिल जाता है उससे बड़ा अभागा इस दुनिया में कोई नहीं है, क्योंकि उसकी कर्ज लेने की प्रवृत्ति बन जाती है। और जिसको कर्ज नहीं मिलता है, लोग दुत्कार देते हैं, तो वो अपने स्वाभिमान को जागृत करके, संघर्ष करके, कठिन मेहनत करके, अपमान सह करके अपनी नई स्थिति को मजबूत करने के लिए मेहनत करता है। और जब मेहनत करता है तो आज नहीं तो कल उसकी मेहनत रंग लाती है। तो इसलिए ध्यान दीजिएगा, गए पूत जब मांगे पाए। अगर आपको सरलता से कर्जा मिल रहा है तो आप ये ध्यान रखिएगा कि दुर्भाग्य कहीं ना कहीं से आपको देख रहा है, आपको निहार रहा है। मौका पाते ही वो आपके ऊपर हावी हो जाएगा। ये मेरी बात कहीं आप गांठ मार के रख लीजिए, ये बात कभी असत्य नहीं होगी। इसलिए अगर आपको कर्जा नहीं मिलता है तो आप स्वाभिमानी और स्वावलंबी बन करके अपने जीवन को आगे बढ़ा सकते हैं। जय मां विंध्यवासिनी।
और बात कर्क राशि की करेंगे, लेकिन उससे पहले कॉलर जुड़ चुके हैं दिल्ली से राकेश जी, बहुत बहुत स्वागत है, बात कर सकते हैं आप पंडित जी से।
पंडित जी जय माता दी।
जय माता की राकेश भैया।
पंडित जी मैं अपने दोनों बच्चों के बारे में जानना चाह रहा हूँ, इनका फ्यूचर के लिए और इनका आगे कैसा रहेगा कैरियर वगैरह। मेरी बिटिया का जन्म है इक्कीस नवंबर दो हज़ार तीन, ग्यारह बज के पैंतीस मिनट, स्थान दिल्ली। और बेटे का है वरुण शर्मा, चौबीस बारह दो हज़ार चार, आठ बज के पंद्रह मिनट सुबह का। बिटिया ने भी ट्वेल्थ की है तो अभी उसका एडमिशन नहीं हुआ किसी कॉलेज में आर्ट सब्जेक्ट से, और बेटे ने साइंस ले रखी है, वो इलेवेंथ में है, तो उसके मैं आगे डॉक्टरी की तैयारी कराना चाहता हूँ। तो आप इनके बारे में थोड़ा बताइए। और मेरी आर्थिक स्थिति कुछ ऐसी है कि प्राइवेट इनको कुछ करा पाऊँ, कोई आप बताइए इसके बारे में।
देखिए, आपने अपने जो बेटी के बारे में प्रश्न पूछा है उसके बारे में तो बताऊं कि देखिए, शुक्र और शनि दोनों परस्पर नवम की स्थिति में हैं। बेटी अगर चाहे तो पढ़ाई बहुत अच्छा कर सकती है, लेकिन इसकी पढ़ाई में व्यतिक्रम आ रहा है और जिस गति से इसकी पढ़ाई होनी चाहिए उस गति से इसके पढ़ाई का हालचाल नहीं चल रहा है। इसको रोज़ दुर्गा चालीसा का पाठ करना चाहिए। दुर्गा चालीसा के पाठ के साथ साथ अगर हो सके तो शुक्रवार को किसी देवी मंदिर में जाकर के इसे लाल फूल अर्पित करना चाहिए और घी का दिया जलाना चाहिए, जिससे इसका पढ़ने में और करियर में सफलता के लिए सारे योग बन जाएं। जय मां विंध्यवासिनी।
और चलिए अब बात करेंगे कर्क राशि वालों की। दीपावली से पहले ग्रहों की राशि बदलने से कर्क राशि वालों की आमदनी पर क्या असर पड़ने वाला है? क्या इनके खर्च बढ़ जाएंगे? क्या इन्हें पैसा कमाने में दिक्कतें आएंगी? या फिर इस बार की दीपावली इनके लिए बहुत खास होने वाली है? साथ ही कौन से खास उपाय इनकी आर्थिक स्थिति को और मजबूत कर सकते हैं, आइए जानते हैं।
देखिए, धनतेरस से अक्टूबर महीने के अंत तक कर्क राशि के जातकों का जो ट्रांजिट चेंज हो रहा है, जो ग्रह गोचर चेंज हो रहा है, वो ये है कि आपके चौथे भाव में सूर्य और शुक्र का प्रवेश हो रहा है। शुक्र का प्रवेश होने वाला है, कुछ मिनटों में सूर्य का प्रवेश हो चुका है और आपके व्यय भाव में मंगल का प्रवेश हो चुका है। ऐसे में धनतेरस से अक्टूबर के अंत तक कर्क राशि वालों की आर्थिक स्थिति मिली जुली रहेगी। एक तरफ आपको आर्थिक लाभ होगा, परिवार से पैसों की मदद मिलेगी, प्रॉपर्टी से भी लाभ मिलने के प्रबल योग बने हुए हैं, लेकिन खर्च बढ़ जाने से आपको लाभ का पता नहीं चल पाएगा। माँ लक्ष्मी आपके घर में रुकें, इसके लिए अपनी फिजूल खर्ची की आदतों पर भी आपको लगाम लगाना चाहिए। बचत करने की कोशिश करें, वरना और भी आर्थिक समस्याओं का सामना करना पड़ेगा।
माँ लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए और घर में बरकत के लिए दीपावली की रात माँ लक्ष्मी का पूजन करते समय उनको कमल का फूल जरूर चढ़ाएं। अगर नहीं कमल का फूल प्रत्यक्ष है तो एक मानसिक रूप से कमल का फूल भगवती को जरूर अर्पित करें। दीपावली की रात चीनी, मिश्री या काली उड़द की दाल का दान करना चाहिए। दीपावली के दिन सोना जरूर धारण करना चाहिए और माथे पर केसर का तिलक भी लगाना चाहिए। धनतेरस की रात पीपल के पेड़ के नीचे पंचमुखी तेल का दिया जलाना चाहिए और अपनी माँ के हाथ से थोड़ी सी चांदी या चावल आशीर्वाद के रूप में लेकर अपनी तिजोरी में रखना चाहिए। ये सारी चीज़ें सौभाग्य को बढ़ाने वाली हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। देखिए, दिवाली जैसे मतलब पूरे एक भगोने में पकने वाला चावल और उसमें से एक चावल देख करके आप पता लगा लेते हैं कि चावल पका है कि नहीं पका है। उसी तरह से न Rashifal जानने की ज़रूरत है, न वर्षफल जानने की ज़रूरत है। दीपावली का दिन आपका कैसा बीतेगा वैसा ही पूरा साल आपका बीतने वाला है, इसमें कोई दो राय नहीं है। अगर दिवाली खुशियों से शुरू होती है, चहचहाती हुई दिवाली है, सफलता की दिवाली है, प्रसन्नता की दिवाली है, तो पूरा साल क्षण भर में व्यतीत हो जाएगा। और अगर दिवाली पर टेंशन है, परेशानी है, उलझन है, तनाव है, तो पूरा साल तिल तिल कर बीतेगा। सनातन धर्म में कुछ चीज़ें ऐसी हैं, इनको आप ट्राई करके देखिए। जैसे दीपावली का दिन आपका जैसा बीतेगा, लगभग वैसा ही आपका पूरा साल और पूरे साल आपके आर्थिक पहलू पर उसी तरह के प्रभाव पड़ने वाले हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। रात्रि सूक्त में कहते हैं काल रात्रि, महारात्रि, मोहरात्रि, दारुणा। चार प्रकार की रातों का वर्णन किया गया है, कालरात्रि का, महारात्रि का, मोहरात्रि का और दारुणा संग। ये चार रात्रियों का वर्णन है, जिसमें ये कालरात्रि है। और कालरात्रि की पूजा महालक्ष्मी के लिए विशेष है। जो लोग इस दिन महालक्ष्मी की प्रसन्नता के लिए पूरी रात जागरण करते हैं, वृषभ लग्न और सिंह लग्न में माँ महालक्ष्मी का आवाहन करते हैं, पूजन करते हैं, हवन करते हैं, माँ महालक्ष्मी का अभिषेक करते हैं, निश्चित रूप से ऐसे लोगों का दुर्भाग्य दूर होता है और ऐसे लोगों के जीवन में सुख और संपन्नता आती है, इसमें कोई संशय नहीं है। जय माँ विंध्यवासिनी।
एक कॉलर हमारे साथ जुड़ चुके हैं छत्तीसगढ़ से, आकांक्षा जी, स्वागत है, बात करिए आप पंडित जी से।
पंडित जी प्रणाम, जय मां विंध्यवासिनी।
जय मां विंध्यवासिनी।
पंडित जी मेरा नाम आकांक्षा दीवान है और जन्म समय है सुबह सात पैंतीस और इक्कीस सितंबर उन्नीस सौ निन्यानवे, असम तिनसुकिया। पंडित जी मेरे दो सवाल हैं। पहला सवाल है कि मेरी जॉब कौन से सेक्टर में लगेगी, प्राइवेट या गवर्नमेंट, और किस सेक्टर में मुझे आगे बढ़ना चाहिए। और दूसरा सवाल है कि मैं मांगलिक हूँ या नहीं।
पहले सवाल का जवाब तो ये है कि अभी नौकरी का योग नहीं बना हुआ है आकांक्षा, अभी नौकरी का योग नहीं बना हुआ है। मंगल शनि का षडाष्टक योग है। सत्रह जनवरी दो हज़ार तेईस के बाद प्राइवेट सेक्टर में शत प्रतिशत आपकी नौकरी लगने का योग बना हुआ है। सरकारी सेक्टर में अगर आप नौकरी चाहोगी तो लगभग एक से डेढ़ साल तक अभी इंतज़ार करना पड़ेगा। जहाँ तक मंगलिक का प्रश्न है तो आकांक्षा आपको बताना चाहूँगा कि मंगलिक दोष आपका निस्तारित है, अर्थात मंगलिक दोष की वजह से आपके जीवन पर कोई बुरा असर नहीं पड़ेगा। देखने में आपकी कुंडली मांगलिक जरूर है, लेकिन आप मांगलिक नहीं हैं। जय मां विंध्यवासिनी।
जी हाँ, आपको एक बार फिर से बता दें कि दीपावली से पहले कुछ ग्रह अपनी राशि बदल चुके हैं और कुछ ग्रह अपनी राशि बदलने वाले हैं। ग्रहों का ये राशि परिवर्तन इस बार आपकी जेब पर सीधा सीधा असर डालेगा। इसीलिए आज ही Kaalchakra में दीपावली से पहले पंडित जी आपको आमदनी का, आपकी आमदनी का पूरा हाल बता रहे हैं। तो चलिए इसी कड़ी को आगे जोड़ते हुए अब बात करेंगे सिंह राशि वालों की। दीपावली से पहले हो रहे राशि परिवर्तन का असर सिंह राशि वालों पर कैसा रहेगा, कैसी रहेगी इनकी इस बार की दीपावली, बरकत होगी या फिर परेशान रहेंगे? साथ ही वो कौन से उपाय हैं जिन्हें करके सिंह राशि वाले दीपावली पर मां लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं, आइए जानते हैं।
देखिए, सिंह राशि के जातकों को बताना चाहूँगा कि आपका राशि स्वामी सूर्य अपनी नीच राशि में, तुला राशि में आज मध्यरात्रि में ही प्रवेश कर चुका है और हर साल धनतेरस पर और दिवाली पर आपका ये राशि स्वामी सूर्य अपनी नीच राशि में ही रहता है और केवल नीच राशि में नहीं रहता है, नीच नवांशक में भी रहता है। और आपके भाग्य स्थान में मंगल का गोचर है और शुक्र भी इस धनतेरस पर आपकी ही राशि में ट्रांजिट कर जाएगा, गोचर कर जाएगा, संक्रमण कर जाएगा। तो भाई अगर आपकी सिंह राशि है तो धनतेरस से अक्टूबर महीने के अंत तक मां लक्ष्मी की कृपा आप पर बनी रहेगी। नौकरी या कारोबार में लाभ मिलने से आपकी आमदनी बढ़ सकती है, क्योंकि आपके धन भाव का स्वामी बुध स्वगृही है। बचत कर पाने में भी आप सफल रहेंगे। सरकारी क्षेत्र में काम करने वालों पर मां लक्ष्मी की असीम कृपा रहेगी और अपनी आमदनी बढ़ाने के लिए इन दिनों में जितनी मेहनत करेंगे उन सभी में आपको सफलता प्राप्त होगी। मां लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए और घर में उन्नति के लिए दीपावली की रात घी का एक दिया अपने मुख्य द्वार पर आपको जरूर जलाना चाहिए। वैसे तो दिए घर के कोने कोने में जलाने चाहिए, ऐसा नहीं मैं कह रहा हूँ केवल एक दिया जलाना चाहिए तो केवल एक दिया आपने जला दिया। घर के कोने कोने में दिया जलाना चाहिए, लेकिन एक दिया घी का चौखट पर भी जलाना चाहिए। गेहूं, जौ, लाल चंदन या सात तरह का अनाज किसी ज़रूरतमंद को दान करना चाहिए और अपने घर की दक्षिण पश्चिम की दिशा में भी अगर हो सके तो एक तेल का दिया जला देना चाहिए। अपने पूजा घर में अगर श्रीयंत्र नहीं है तो दीपावली को प्रदोष काल में श्रीयंत्र की स्थापना जरूर करें। जिन घरों में श्रीयंत्र नहीं है, जिन घरों में तुलसी नहीं है, जिन घरों में रामायण और गीता की पुस्तकें नहीं हैं, जिन घरों में राम दरबार का चित्र नहीं है और जिन घरों में गंगा जल नहीं है, वो घर भी घर है, वो घर घर नहीं है। उसे मैं अपने शब्दों में कुछ बुरा नहीं कहूँगा, लेकिन ये कह रहा हूँ फिर से कि वो घर घर नहीं है। जिस सनातन धर्मी के घर में ना तो तुलसी का पौधा है, ना शालिग्राम की शिला है, न नर्मदेश्वर शिवलिंग है, न श्रीयंत्र है, न राम दरबार का चित्र है, न पंचमुखी हनुमान है, न गंगा जल है, वो कैसा घर है? वो तो शमशान की तरह घर है। और जिन घरों में ये सब सारी चीजें हैं वो घर स्वर्ग के समान है। एक बार बुरे से बुरा भी समय आएगा तो इन सब धार्मिक वस्तुओं के कारण सारी बुराई अच्छाई में परिवर्तित हो जाएगी। आप जानते हैं ब्रह्म बीज कभी नष्ट नहीं होता है।
अगर आपके घर में गीता और रामायण की पुस्तक रखी हुई है, भले ही उसे आप रोज नहीं पढ़ते हैं, लेकिन अगर आपके घर में किताब है, पुस्तक है, ग्रंथ है, तो कभी न कभी आप उसको जरूर पढ़ेंगे। और अगर एक बार भी आपने एक घंटे भी, आधे घंटे भी आपने पढ़ लिया और उससे जो ज्ञान आपके मन में जाएगा वो ज्ञान सदियों तक नष्ट नहीं होगा। वो ब्रह्म बीज है, वो फिर आगे बढ़ेगा, आगे बढ़ेगा, अगले जन्म में बढ़ेगा। तो इसलिए ये दिवाली अवसर है अपने घर में शुभ शुभ वस्तुओं के संकलन का। अगर अभी तक तुलसी नहीं है तो तुलसी आनी चाहिए, अभी तक श्रीयंत्र नहीं है तो श्रीयंत्र आना चाहिए। अरे श्रीयंत्र तो वो चीज़ है कलयुग में कि अगर उसकी विधिवत पूजा करके और उसे बाएं हाथ से उठाकर दाहिने हाथ की हथेली पर रखकर पांच बार कोई मनोकामना आप अपनी कह दीजिए तो देखिए चौबीस घंटे से सात दिन के अंदर आपकी वो मनोकामना अगर पूरी न हो जाए तो आप कहिएगा। बस श्रद्धा के साथ बिना नकारात्मक शब्द का प्रयोग किए पांच बार आप अपनी प्रार्थना श्री यंत्र से कहिए। जैसे आपका बेटा कल अगर इंटरव्यू में जा रहा है या आज जा रहा है इंटरव्यू में, तो श्री यंत्र को उठाइए, दाहिने हाथ की हथेली पर रखिए और उसे अपलक निहारते हुए कहिए, हे यंत्रराज, हे सर्वशक्तिमान यंत्रराज, आप हमारे पुत्र को प्रतियोगी परीक्षा में सफलता दिलवाएं। इस तरह की बातें अगर पांच बार आप कहते हैं तो निसंदेह चमत्कार होगा। ये मैं कोई अंधविश्वास नहीं पैदा कर रहा हूँ, बल्कि ये आजमाई हुई बात आपसे भी कह रहा हूँ। आप चाहें तो चमत्कारिक रूप से अपने भी भाग्य को बदल सकते हैं। बस आस्था का एक पीलर अपने मन में मजबूत करने की ज़रूरत है और श्रद्धा के साथ पूजा पाठ में लगने की ज़रूरत है। जय मां विंध्यवासिनी।
और चलिए अब बात करेंगे कन्या राशि वालों की। दीपावली से पहले होने वाला ग्रहों का राशि परिवर्तन कन्या राशि वालों के लिए कैसा रहेगा? क्या सितारों की बदली चाल इन्हें बेहाल करने वाली है? क्या राशि बदलकर ग्रह इनका फिजूल खर्च बढ़ाएंगे या फिर इस दीपावली इनकी भी तिजोरी भरने वाली है? साथ ही वो कौन से उपाय हैं जो इनकी आर्थिक तंगी को दूर करके इनके दीपावली को और खास बनाएंगे? आइए जानते हैं।
देखिए भाई, इस धनतेरस से अक्टूबर महीने के अंत तक आप सभी कन्या राशि के जातकों को बताना चाहूँगा कि आपका राशि स्वामी बुध आपकी ही राशि में ट्रांजिट कर रहा है, गोचर कर रहा है, संचार कर रहा है, लेकिन आपके धन भाव में शुक्र, सूर्य और केतु की युति बनी हुई है।
आपके ऊपर मां लक्ष्मी की कृपा तभी रहेगी जब आप अपने कर्म सुधारेंगे। आप सोच रहे होंगे अरे कौन सा कर्म मुझे सुधारना है। जैसे द्वितीय भाव में सूर्य बैठा हुआ है, इस दिवाली पर आपको जुआ खेलने की बड़ी इच्छा करेगी, सट्टा लगाने की बड़ी इच्छा करेगी। आप अपने मन को रोकिएगा। अगर आप जुआ खेलेंगे, अगर आप सट्टा लगाएंगे तो ये दिवाली आपकी बर्बाद हो जाएगी। इसलिए मैं कह रहा हूँ कर्म सुधारने की आवश्यकता है। अगर आपको कोई ये कहता है कि नुकसान आपका जुए में हुआ है, नुकसान आपका सट्टे में हुआ है, तो उसकी भरपाई भी उसी में होगी, तो वो आप आदमी आपका दुश्मन है। ऐसा कुछ नहीं है। अगर आप थोड़ा नुकसान भी उठा चुके हैं तो भी हाय तौबा कीजिए और सद्मार्ग पर चलने की कोशिश करिए। आपकी आमदनी के लिए धनतेरस के बाद का समय मिला जुला रहने वाला है। आपके कुछ गलत फैसलों के कारण, आपके कुछ गलत डिसीजन के कारण आर्थिक नुकसान हो सकता है। देखिए, मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि कन्या राशि के जातक अगर जानबूझकर गलती नहीं करेंगे तो परेशानी में नहीं पड़ेंगे, क्योंकि अकेला बुध स्वगृही होकर के और अपनी राशि में विराजमान है, परेशानी कैसे होगी। लेकिन सूर्य नीच राशि में होकर धन भाव में, द्वितीय भाव में शुक्र के साथ जो है और शुक्र जो अस्त है, उसका एक परिणाम जरूर होगा कि आपको ये कुमार्ग पर लेकर जाएगा, गलत रास्ते पर जाने के लिए आपको घसीटेगा। और आप अगर गलत रास्ते पर गए नहीं कि पैर आपका फिसला और फिर तबाही आपके सामने होगी। इसलिए कह रहा हूं, पैसे से जुड़ा हुआ फैसला बहुत सोच समझ करके लीजिए। रातों रात अमीर बनने की चेष्टा मत करिए। शॉर्टकट करने की कोई जरूरत नहीं है। बहुत जल्दी अमीर बनने की ख्वाहिश निकाल दीजिए दिमाग से, और बिना मेहनत की फायदे के लिए कोई लालच मत करिए और किसी एक्सपर्ट से बिना सलाह लिए निवेश मत करिए। किसी बड़े निवेश से भी आपको बचना होगा। फिजूल खर्ची तो आपके लिए इस महीने बहुत ही नुकसानदायक साबित हो सकती है। माँ लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए और घर में बरकत के लिए दीपावली पर कमल गट्टे की माला अपनी तिजोरी में आपको रखनी चाहिए। लक्ष्मी नारायण मंदिर के पास कमल गट्टे की माला वहाँ भी चढ़ाना चाहिए। दीपावली की रात माँ लक्ष्मी की पूजा में कमल के फूल जरूर अर्पित करना चाहिए। क्षमता है तो माँ लक्ष्मी को चांदी की नथिया या सोने की नथिया भी अर्पित करनी चाहिए। धन की देवी को खीर का भोग लगाना चाहिए। अपने दहलीज के दोनों ओर सरसों के तेल का दिया जलाना चाहिए और भूखे व्यक्तियों को भोजन कराना चाहिए। जय मां विंध्यवासिनी।
और चलिए अब जल्दी से बात कर लेते हैं तुला राशि वालों की। पैसों के लिहाज से इस बार की दीपावली इनके लिए कैसी बीतेगी, क्या ग्रहों का परिवर्तन इनकी आर्थिक स्थिति के लिए खतरे की घंटी है या फिर इन्हें दीपावली पर छप्पर फाड़ कर पैसा मिलने वाला है। साथ ही वो कौन से खास उपाय हैं जो तुला राशि वालों की किस्मत को रातों रात बदल सकते हैं, आइए जानते हैं।
देखिए, इस साल की धनतेरस अर्थात तेईस अक्टूबर से और इस महीने के अंत तक इकतीस अक्टूबर तक तुला राशि वालों की बात अगर की जाए तो आपके राशि में सूर्य, शुक्र और केतु की स्थिति रहेगी। शुक्र अस्त है स्वगृही होकर के भी, सूर्य नीच का है और केतु की भी स्थिति अच्छी नहीं है। कुल मिलाकर के ट्रांजिट आपके लिए फायदेमंद नहीं है। किसी मांगलिक कार्य में आपका खर्चा होगा जो आपके पूर्वानुमान से बहुत ज़्यादा होगा। हालांकि आर्थिक लाभ भी होगा, ऐसा नहीं है कि केवल दुर्भाग्य ही आपके साथ है, भाग्य भी साथ देगा। लेकिन जो लोग विदेश से जुड़ा हुआ व्यवसाय करते हैं, एक्सपोर्ट इंपोर्ट का काम करते हैं, उनको ज़्यादा लाभ होने की संभावना है। माँ लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए, घर में बरकत के लिए दीपावली पर सुबह आपको स्नान करना चाहिए। माँ लक्ष्मी के मंदिर में नारियल अर्पित करना चाहिए। लक्ष्मी चालीसा का पाठ करना चाहिए। घर की पश्चिम दिशा और नैऋत्य कोण में सरसों के तेल का दिया जलाना चाहिए। माँ लक्ष्मी के मंदिर में लाल फूलों के साथ रेशमी लाल रंग के कपड़े भी अर्पित करना चाहिए। माँ लक्ष्मी को दूध या दही का तिलक लगाना चाहिए। असहाय लोगों की मदद करना चाहिए। ये पांच दिनों का पंच पंच पर्व कहलाता है। इसमें अपने घर में गंगा जल और गौमूत्र का छिड़काव करना चाहिए। लेकिन अगर आप तुला राशि के हैं और कर्जे में आप गले तक फंस गए हैं और कर्जे से निकलने का आपको रास्ता नहीं दिखाई दे रहा है, तो आपको धनतेरस की शाम वृषभ लग्न में अनार के दाने से श्री यंत्र का ललिता सहस्र नाम के एक हजार नामों से अभिषेक करना चाहिए। ये अगर आप ललिता सहस्र नाम से अर्चन कर दें तो मैं विश्वास के साथ कह सकता हूँ धनतेरस का किया हुआ यह उपाय आपके लिए रामबाण साबित होगा और आप कर्ज उतारने में कामयाब हो पाएंगे। जय मां विंध्यवासिनी।
और चलिए अब बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों की। दीपावली से पहले होने वाला ग्रहों का ये बड़ा परिवर्तन क्या वृश्चिक राशि वालों की जिंदगी बदल देगा? इस बार की दिवाली इनके लिए कैसी रहेगी? धन लाभ होगा या वृश्चिक राशि वालों को पैसों से परेशानी होगी? कौन से उपाय इनकी आमदनी को बढ़ाकर इनके कष्टों को कम कर सकते हैं? आइए जानते हैं।
हाँ, तो ये कहना चाहूँगा कि यदि आपकी वृश्चिक राशि है तो आपके बारहवें भाव में सूर्य, शुक्र और केतु की स्थिति है। आपके भाग्य स्थान में तो कोई ग्रह नहीं है, लेकिन आपके अष्टम मृत्यु भाव में मंगल है। ऐसे में अगर देखा जाए तो अक्टूबर महीने के अंत तक वृश्चिक राशि वालों की आर्थिक स्थिति सामान्य रहेगी। आमदनी बढ़ने के योग बने हुए हैं, लेकिन खर्चे भी बढ़ेंगे बाबू, तो फिजूल खर्ची से बचिएगा और बचत करने की हर कोशिश करिएगा, वरना पैसों का संकट हो सकता है। अगर विदेशी कारोबार आप करते हैं, एक्सपोर्ट इंपोर्ट का आपका व्यवसाय है या विदेश में नौकरी करते हैं तो आपके लिए समय बहुत अच्छा है। माँ लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए और घर में बरकत के लिए दीपावली के दिन किसी मंदिर में दो केले के पौधे लगा दीजिए। नरक चतुर्दशी के दिन पीपल के पेड़ में जल चढ़ा दीजिए। महिलाएं माँ लक्ष्मी की पूजा में सिंदूर जरूर अर्पित करें। कमल गट्टे की माला से ओम ऐम क्लीम सौं यह मंत्र आप जरूर जप करें और किसी ज़रूरतमंद व्यक्ति को दो रंग वाला कंबल भी दान करें। हनुमान जी को मोतीचूर के लड्डू और तुलसी के पत्ते समर्पित करें। हनुमान चालीसा का पाठ करें और अपने घर के ब्रह्म स्थान में एक दिया जरूर जलाएं। ये सब उपाय करने पर निसंदेह आने वाला समय आपका अच्छा होगा। जय मां विंध्यवासिनी।
और चलिए अब बात होगी धनु राशि वालों की।
धनु राशि के जातकों का ट्रांजिट तो ये है कि आमदनी के स्थान में सूर्य, शुक्र और केतु गोचर कर रहे हैं और आपके सप्तम भाव में मंगल स्वगृही है। क्या बात है, मंगल की पूरी दृष्टि लग्न पर पड़ेगी तो आप तो दूध की तरह खौलने लगेंगे इस दिवाली पर। तो धनतेरस से अक्टूबर महीने के अंत तक धनु राशि के जातकों को बताना चाहूँगा कि थोड़ा सा अपने गुस्से पर और अपने एटीट्यूड पर, दोनों पर नियंत्रण रखिएगा, वरना आर्थिक स्थिति की मार आपको झेलनी पड़ सकती है। धनतेरस के बाद आपको परिवार में ही किसी से सहयोग प्राप्त होगा, जिसका परिणाम होगा कि धन लाभ होगा। संपत्ति का सुख मिलने का भी योग बना हुआ है, लेकिन ओवर कॉन्फिडेंस और जल्दबाजी के कारण नुकसान भी हो सकता है, इसलिए सचेत रहिएगा। सोच समझकर सलाह लेकर के ही कहीं पैसा लगाइएगा। पैसे के लेन देन में आपको बहुत संभल कर रहना है। माँ लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए, घर में उन्नति के लिए दीपावली के दिन पान के दो पत्तों पर श्रीम लिखकर अपनी तिजोरी में रख लेना चाहिए। किससे श्रीम लिखेंगे?
थोड़ी सी रोली या सिंदूर ले लीजिए, थोड़ा सा दो बूंद घी उसमें डाल दीजिए और उसको अनामिका उंगली से मिला करके उसी अनामिका उंगली से पान के पत्ते पर श्रीम लिख दीजिए। दीपावली के दूसरे दिन गाय को रोटी जरूर खिलाना चाहिए। दीपावली के दिन तो खिलाना ही है, दूसरे दिन भी खिलाना है। और माँ लक्ष्मी की पूजा में कमल का फूल जरूर अर्पित करना है। भगवान गणेश को मोती के चूर के लड्डू का भोग लगाना है। रोटी पर घी लगाकर और गुड़ रखकर गाय को खिलाना है। अपने पिता पिता समान किसी व्यक्ति को दीपावली पर उपहार देना है। पीपल के पेड़ में जल अर्पित करना है। सरसों के तेल का दिया जलाना है। जय मां विंध्यवासिनी।
चलिए अब बात करेंगे मकर राशि वालों की। दीपावली से पहले ग्रहों के राशि बदलने से मकर राशि वालों की आमदनी पर क्या असर पड़ने वाला है? क्या इनके खर्चे बढ़ जाएंगे या इन्हें पैसा कमाने में दिक्कतें आएंगी, या फिर इस बार की दीपावली इनके लिए बहुत खास होने वाली है? साथ ही कौन से उपाय जो इनकी आर्थिक स्थिति को और मजबूत कर सकते हैं, आइए जानते हैं।
देखिए, मकर राशि के जातकों को बताना चाहूँगा कि अगर आपकी मकर राशि है तो आपके राशि में तेईस तारीख से शनिदेव मार्गी हो चुके हैं। ये आपके लिए एक बड़ी आवश्यक सूचना है। नंबर दो बात, आपके आजीविका स्थान में सूर्य, शुक्र और केतु की स्थिति है और शुक्र अस्त है। डरा नहीं रहा हूँ आपको, और डरिएगा भी मत। तो ऐसे में आपके छठे भाव में रोग शत्रु के स्थान में मंगल पहुंच गया है। तो अब आपको बाईस अक्टूबर से लेकर इकतीस अक्टूबर तक अपने आर्थिक स्थिति पर पैनी नज़र रखनी होगी, क्योंकि ये मामला सामान्य रहने वाला है। ऐसे में आमदनी बढ़ने के साथ साथ आपके खर्चे भी बढ़ जाएंगे। निवेश जहां भी करेंगे वहां आपको सफलता मिलेगी, इसमें कोई दो राय नहीं है। भाग्य का साथ भी मिलेगा, नौकरी पेशा और कारोबारियों को लाभ भी मिलेगा। लेकिन व्यर्थ की चीज़ों में पैसे खर्च करने से बचें। माँ लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए, घर में बरकत के लिए दीपावली के दिन और रात श्री सूक्त और कनक धारा का पाठ भाव विभोर होकर करें। माँ लक्ष्मी को रेवड़ियों का और तिल से बनी मिठाइयों का भोग लगाएं। नारियल के खोल में एक दिया बना करके जलाएं और अपने घर की दक्षिण दिशा में भी तेल का दिया जरूर जलाएं। शनिदेव के सामने भी एक सरसों के तेल का दिया जरूर जलाएं। <clears throat> परिवार के बड़े बुजुर्गों को कोई तोहफा जरूर दें। पंच पर्व में मांस मदिरा का सेवन कदापि न करें। जय मां विंध्यवासिनी।
दीपावली से पहले हो रहे राशि परिवर्तन का असर कुंभ राशि वालों पर कैसा रहेगा, कैसी रहेगी इनकी इस बार की दीपावली, बरकत होगी या फिर परेशान रहेंगे? साथ ही वो कौन से उपाय हैं जिन्हें करके कुंभ राशि वाले दीपावली पर मां लक्ष्मी का आशीर्वाद पा सकते हैं, आइए जानते हैं।
तो देखिए, अब कुंभ राशि <clears throat> के जातकों को बताना चाहूँगा कि आपके भाग्य स्थान में सूर्य, शुक्र और केतु विराजमान हैं। आपके व्यय भाव में शनिदेव विराजमान हैं, लेकिन अब मार्गी हो गए हैं, ध्यान रखिएगा। सत्रह जनवरी को आपके राशि में भी इनका पदार्पण होने जा रहा है, स्वागत के लिए तैयार रहिएगा। तो ऐसे में अक्टूबर महीने के अंत तक आप सभी कुंभ राशि के जातकों के आर्थिक स्थिति में बहुत अच्छा बदलाव आने वाला है, नो डाउट। और यदि आप व्यवसायी हैं तो आपका लाभ ही लाभ चारों दिशा में बना हुआ है। विदेश से जुड़ा काम करने वाले लोगों को भी आर्थिक लाभ होगा, पैतृक संपत्ति का भी सुख मिलेगा, नौकरी पेशा लोगों को तरक्की मिलेगी और आमदनी बढ़ने के प्रबल योग हैं। धनतेरस के बाद की ग्रह स्थिति के कारण कुंभ राशि के कुछ लोग नई संपत्ति भी खरीद सकते हैं। माँ लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए और घर में बरकत के लिए दीपावली की रात माँ लक्ष्मी की पूजा करते समय स्फटिक या कमल गट्टे की माला से ओम ह्रीम ऐं क्लीम श्रीम मंत्र जप करें या ओम श्रीम ह्रीम क्लीम ऐं कमलवासिन्यै स्वाहा, ओम श्रीम ह्रीम क्लीम ऐं कमलवासिन्यै स्वाहा, इस मंत्र का दस माला जप धनतेरस से लेकर के भाई दूज के दिन तक दस माला जप रोज शाम को छः से आठ के बीच में जो भी व्यक्ति जप कर लेगा, अगर वो नौकरी में नहीं होगा तो उसे नौकरी मिल जाएगी, अगर वो बेरोजगार होगा तो रोजगार परक हो जाएगा, और अगर दरिद्रता में आकंठ डूबा होगा तो उससे निजात मिल जाएगी। मंत्र एक बार चाहे तो आप फिर से लिख लें, ओम श्रीम ह्रीम क्लीम ऐं कमलवासिन्यै स्वाहा। देवी भागवत का मंत्र है, श्रीमद् देवी भागवत का मंत्र है। इसे ब्रह्मदेव ने इंद्र को बताया था करने के लिए, और इस मंत्र का दस लाख जप करके इंद्र ने पुनः लक्ष्मी की कृपा प्राप्त की थी। आप मेरे दर्शक हैं, आपको लक्ष्मी की कृपा प्राप्त हो, इससे बड़ी और खुशी मुझे कुछ हो ही नहीं सकती है। जय मां विंध्यवासिनी।
दिवाली से पहले राशि का ग्रहों का ये परिवर्तन मीन राशि वालों के लिए कैसा रहने वाला है? इस बार की दीपावली मीन राशि वालों के लिए क्या सौगात लेकर आ रही है? क्या धनतेरस के बाद से इनकी किस्मत चमकने वाली है? क्या दिवाली पर बना रहा ये ग्रहों का योग इनकी तिजोरी को भर देगा, या फिर मीन राशि वालों को दीपावली पर अपने खर्च संभालने में दिक्कतें आने वाली हैं? साथ ही कौन से उपाय हैं जो इनकी दीपावली को और शुभ बना सकते हैं, आइए जानते हैं।
चलिए तो अब आखिरी राशि की बात करेंगे। आप मीन राशि के जातक हैं तो आपका भी इंतजार खत्म हो जाए, मैं ये चाहता हूँ। देखिए, धनतेरस से लेकर अक्टूबर के महीने के अंत तक आप सभी मीन राशि के जातकों का जो ग्रह गोचर है वो ये है कि आपके राशि में आपके राशि स्वामी बृहस्पति की स्थिति है, आपके सुख स्थान में अब मंगल पहुंच चुका है, आपके सप्तम भाव में बुध और अष्टम भाव में सूर्य, शुक्र और केतु ग्रह की स्थिति है और आपके एकादश भाव में शनि मार्गी हो गया है। कहने का मतलब कि पैसे के मामले में ये समय आपका सामान्य रहेगा, ना तो अच्छा कहा जा सकता है ना तो खराब, क्योंकि कुछ चीज़ें अच्छी दिखाई दे रही हैं तो कुछ चीज़ें खराबी का भी संकेत कर रही हैं और दोनों का अगर मिला जुला असर देखा जाए तो यही होगा कि ना तो आप बहुत अच्छी स्थिति में रहेंगे ना ही बहुत बेकार स्थिति में रहेंगे। खर्चा बढ़ जाएगा, परिवार में आपके ऊपर कोई नई जिम्मेदारी आ सकती है जिससे पैसा बहुत खर्च होगा। धनतेरस के बाद से आपको अपने खर्चे संभालने होंगे। कोशिश करिए कि किसी से उधार न लेना पड़े, लेकिन शनि की कृपा से आपको पैतृक संपत्ति का सुख भी मिलेगा। माँ लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए और घर में उन्नति के लिए नरक चतुर्दशी के दिन हनुमान जी को लाल चोला चढ़ाइएगा। इस साल नरक चतुर्दशी और दिवाली एक ही दिन है, चौबीस तारीख को। ऐसा हर साल नहीं होता था, लेकिन इस साल है। तो दीपावली की रात महालक्ष्मी को लाल रंग की चुनरी, कमल का फूल और नारियल, ये सारी चीज़ें भेंट करनी चाहिए। मिट्टी के बड़े दीपक में रुई की नौ बत्तियां डालकर दीपक जलाना चाहिए और अपने घर की पश्चिम दिशा में तेल के आठ दिए जलाने चाहिए। पीपल के पेड़ में जल चढ़ाना चाहिए, भूखे लोगों को भोजन कराना चाहिए और पूरे दिन महालक्ष्मी का मनन चिंतन स्मरण करते रहना चाहिए। और यदि आप मीन राशि के जातक हैं तो आपको भगवान श्री हरि विष्णु को ध्यान करना नहीं भूलना चाहिए।
बल्कि आपको ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र में अपने आप को सराबोर कर देना चाहिए, क्योंकि भगवान श्री हरि विष्णु की कृपा यदि आप पर रहेगी तो माँ लक्ष्मी की कृपा अनायास आपके ऊपर हो जाएगी। जय माँ विंध्यवासिनी।
तो पंडित जी, आपने राशि अनुसार बताया कि यह दीपावली हर राशि के सभी जातकों की कैसी रहने वाली है और क्या उपाय करने हैं। अपना समय आपने दिया, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
और उम्मीद करते हैं आज का विषय आपको बहुत पसंद आया होगा। कल फिर एक नए विषय और आपकी परेशानियों को दूर करने के लिए ढेरों उपाय लेकर आएंगे हम Pandit Suresh Pandey जी के साथ। तब तक Kaalchakra की पूरी टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार।